नमस्वार दोस्तों इसे आम जनता के लिए खोल दिया जाएगा इस मेट्रो सेवा की सबसे बड़ी खासियत है कि अंडर वाटर यानि पानी के नीचे बनी सुरंग में चलेगी साथ ही ये देश की सबसे सस्ती मेट्रो सेवा होगी ये लाइन 15 किलोमेटर की होगी पहले लाइन में 6 किलोमेटर लंबी लाइन के शुरुवात होने जा रही है इस मेट्रो में एक स्टेशन से दूसरी स्टेशन तक जाने का किराया मातर पांच रुपे होगा रेट चार्ट के अनुसार 2 किलोमेटर तक के लिए 5 रुपे 5 किलोमेटर तक 10 रुपे 10 किलोमेटर तक 20 रुपए और अंतिम स्टेशन तक के लिए यात्रियों को 30 रुपए चुकाने होंगे मेट्रो में यात्रियों को कई तरह की सुविधाई में लेंगी ये प्लैट्फर्म स्क्रिन डोर और डिटेक्शन सिस्टम जैसे आधोनिक सुविधाउं से लैस होगी मेट्रो रेल्वे के एक अधिकारी ने बताया कि जल्दी कोलकता के लिए ये सेवा बढ़ा कर 12 किलोमेटर तक की जाएगी मेट्रो रेल के सी प्यारो इंदरानी पैनरजी ने बताया कि इस्ट विस्ट मेट्रो भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो होगी कलकता मेट्रो रेल कॉर्परेशन बहुत जल्द हुगली नदी के भीतर मेट्रो चलाने जा रही है इस्ट वेस्ट प्रोजेक्ट पर काम बहुत तेजी से जारी है और उमीद की जा रही है कि मार्च 2020 तक ये काम पूरा हो जाएगा जिसके बाद यात्रियों को अंडर बॉर्टन मेट्रो का रुमान्चक अनुभव मिलेगा पहले फेज में ये सौट लेक सेक्टर 5 से सौट लेक स्टेडियम तक चलेगी इस मेट्रो से कोलकत्ता को बहुत फायदा होगा अब तक सडक से उक्त दूरी को तै करने में करीब तेड़ घंटा लगता था लेकिन मेट्रो के शुरू हो जाने से ये सफर मात्र 13 मिनट में पूरा हो जाएगा उन्होंने बताया कि छे कुछ वाली ये नई अत्याधुनिक मेट्रो है रेल मंत्री प्यूश गोईल करेंगो घाटन कुलकत्ता मेट्रो रेल भारत सरकार के रेल मंत्राले के तह चिन्नित 17 छेत्रों में से एक है या केंद्र सरकार का उपक्रम है केंद्रिय रेल मंत्रे प्यूश कोईल 13 फरवरी को इस मेट्रो सिवा का उधगाटन करेंगे और 14 फरवरी को इसे आम जंता के लिए खोल दिया जाएगा बहुत बहुत थन्यवाद नमस्वार दोस्तों देश में सबसे पहले मेट्रो सिवा शुरू कर इतिहास रशने वाल अकूल